प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात में दो दिन के दौरे पर है और अपनी जनसभाओं में जनता से संवाद कर रहे हैं। गुरुवार को आणंद में एक जनसभा में उन्होंने कांग्रेस पर तीखी टिप्पणियां की है। PM ने कहा, भारत में कांग्रेस की कमजोरी दिख रही है, यहां कांग्रेस मर रही है तो वहां पाकिस्तान रो रहा है। उन्होंने कांग्रेस के साथ पाकिस्तान की पार्टनरशिप पर भी बात की। गुरुवार को आणंद में एक जनसभा में भारी संख्या में लोगों को संबोधित किया। उनका एकमात्र मकसद राष्ट्र के उत्थान और विकास में जनता को सहयोग करने का है। उन्होंने कहा, जब तक मोदी है, एससी, एसटी, ओबीसी और सामान्य वर्ग के गरीब लोगों को जो आरक्षण मिला है वह कोई नहीं छीन सकता। उन्होंने कांग्रेस को भी निशाना बनाया और कहा कि कांग्रेस के लिए पाकिस्तान के आका दुआ कर रहे हैं। उन्होंने गुजरात में आकर कांग्रेस को चुनौती दी और कहा, ये लोग कर्नाटक में यह प्रयोग भी कर चुके हैं। कर्नाटक में रातों रात सभी मुस्लिमों को ओबीसी घोषित कर उन्हें पाँच प्रतिशत आरक्षण दे दिया। गुजरात में PM के दौरे के बाद आज उन्हें सुरेंद्रनगर, जूनागढ़ और जामनगर में जनसभाएं हैं। आगामी सात मई को पच्चीस सीटों पर होने वाली वोटिंग की तैयारी अभी जोरों पर है। इसके बाद जल्द ही लोकसभा चुनाव के परिणाम घोषित होंगे।